इसको बोरेन भी कहा जाता है को आज इसके बाद और बहुत सारे टॉपिक्स हैं बहुत इन्पोर्टन टॉपिक्स हैं इस्से उनिट का जो एक के बाद हम डिसकस करेंगे, आज हम स्टार्ट करते हैं higher boron से, higher boron जो एक most important topic है, जो 5 नमबर, 3 नमबर, 2 नमबर के questions में आ सकता है, और बहुत easy topic है, जिसको थोड़ा सा conceptual, इसका knowledge आप रखेंगे, तो अब आसानी से इसको लीग सकते हैं, इसना थियोरी याद करने की ज hydrogen to form hydrides, yet a large number of hydrides of boron are known, ठीक है, ये simple सा बताता है, कि जो हमारा, जो हाला की जो boron होता है, जो boron होता है, और directly hydrogen से नहीं जुरा होता है, hydrides बनाने के लिए, ठीक है, फिर भी हमें, जो है, large number में hydrides, boron, boron की hydrides हमको गया थे हैं, देखो, ये जो hydrides होते हैं, ये जो होत compound होते हैं, मुलब सहसे युजग compound होते हैं, and are called borane, ठीक है, इसको जो है, borane कहा जाता है, ये जो है, किस से समानता प्रदेशित करते हैं, by analogy with alkins, ठीक है, तो ये analog, ये जो है, alkins से समानता प्रदेशित करते हैं, और these are electron deficient compound and are of two type, ठीक है, these are electron deficient, मतलब electron की इनके पास कमी हो होती है, ये जो BH जैसे कि ये hydrates बनेगा, borone और hydrogen जो है, combine करके जो hydrates बनेगा, इनके पास electron की कमी होगी, electron deficient compound का जाद है, and ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, क्या क्या प्रकार के होते हैं, देखिए, एक होते है, borane of BNHN plus 4 type के होते हैं, एक borane of BNHN plus 6 type के होते हैं, तो दो 2, 5, 6, 8, 10, and 18 यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, बहुत सिंपल सा है, देखिए, पहला type है, BNHN plus 4 type का होते हैं, जहां N बराबर 2, 5, 6, 8, 10, and 18 यूज़ कर सकते हैं, these are the quite stable, हाँ, ये most important point है, जो BNHN plus 4 type होते हैं, ये quite stable, मतब ज्यादा stable होते हैं, and high melting pointing का गलनांग point जो होते हैं, बहुत जादा होता है, एक्जामपल के लिए, B2, H6, Diboran, B5, H9, Pentaboran, B6, H10, Hexaboran, B8, H12, Octaboran, B10, H14, Decaboran, ये कहीं प्रकार को होते हैं, जैसे कि देखिए, इसको भी याद करने की जोरत नहीं है, आपको, जैसे कि यहां पे ये बस याद रखिए, कि BNHN plus 4 में जो N is equal to 2 5, 6, 8, 10, 18 होता है, तो 2 अगर N के जगा रखते हैं, तो 2 यहां पे 2, 2 plus 4 is equal to 6, तो B2, H6, Diboran बन गया, इस तरह से आप ये एक्जामपल भी बना सकते हैं, और याद रख सकते हैं, उसी परकार होता है, BNHN plus 6 टाइप, तो यहां पे आपको बस याद रखना है, N के जगा 4, 5, 6, 9, and 10 रख सकते हैं, इस बोरेन अर अनिस्टेबल, हाँ, यह भी एक इंपोर्टन पोईंट है, यह जो है क्वाइट इस्टेबल, मनलब यह ज्यादा इस्टेबल होता है, यह जो है अनिस्टेबल होता है, और इसके पिक्छा जो होता है, कम मेल्टिंग पोईंट होता इसको भी उसी तरीके से आप बना सकते हैं, जैसे अगर हम N के जगा 4 रख देते हैं, और तो यह 6 प्लस 4 इसगल टू, B4, H10, टेटर बोरेन होता है, तो यह एक्जामपल याद करने की ज़ुरत नहीं है, यह सब आप कॉंसेप्ट किलियर होगा, तो बना सकते हैं, बस अनुसार जो है, नोमेन कल्चर बोरेन का नोमेन कल्चर अनुसार नेम एस डाइटराइटरा बोरेन, and so on, according to the number of boron atom, followed by the numeral, example 67810, ठीक है, विच इंडिकेट अनुसार के अनुसार, जो बोरेन होता है, जो बोरेन होता है, तो देखिए, यहां पे जो हमने पढ़ा है, वही नोमेन कल्चर में बताया है, कि जो आईपेसी नोमेन कल्चर के अनुसार, जो बोरेन होता है, यह जो डाइ, ट्राइ, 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 जैसे कि अगर दो है तो डाइ, टीन है तो ट्राइ, चार है तो ट्राइ, यह आपको पता है, ठीक है, चार है तो ट्राइ, औहां से स्टाट्ट अग manip계 के पास पूर Soundsो cats असटेज सप्ट होरे इसका इंपॉर्टेंड है प्रिपेसन औफ हाइर बोलेन हार बोले यह कीई परकार से बनाए जा सकते हैं जिसका कि higher Boreign can be prepared by the following method कहीं परकार के method से जो है higher Boreign बनाय जा सकते हैं जैसे कि higher Boreign बनाय जाते हैं तो एक एक करके हम higher Boreign को जो है discuss करते हैं कि कैसे इसका preparation किया जाता है तो पहला जो है हमारा stock method एक most important matter है जिसके दोरा Boreign बनाय जाता है तो stock method होता है क्या है जो stock होता है एक वेग्यानिक का नाम है stock ने प्रिपेर अल दा बोरेन except B9H15 by the action of dilute SCR and H3PO4 on magnesium boride Mg3B2 ठीक है simple सा है यह आप यह example देखके आप समझ सकते हैं कि इसमें कहा क्या गया है इसको याद करने की जोरत नहीं है बस इसी को समझाया है कि जो stock होता है ने सभी प्रिकार के बोरेन को बनाया था सिर्फ B9H15 को इस matter से नहीं बनाया जा सकता है यह इसको जो है यह exceptional है इसको आपको य रियक्शन कराएंगे तो आपको बोरेन प्राप्त होगा जैसे कि यह है 2Mg3 B2 plus 12 SCL जब बनाता है तो 6Mg3 Cl2 plus B4H10, B4H10 tetra borine हमको प्राप्त होता है और कुछ amount में B2S6 नहीं भी प्राप्त होता है, B4H10 plus S2 इसको गरम करेंगे तो 2B2S6 नहीं प्राप्त होगा, यही stock method क के द्वारा यह बना जाता है, मलब सिंपल्स आपको याद रखना है कि mg magnesium boride में जो है आपको SCL का जब आब reaction कराते हैं तो आपको tetra borine प्राप्त होता है, और उसके बार, sorry, क्या बोलता है, tetra borine, हाँ, sorry, tetra borine प्राप्त होता है, लेकिन अब उसी परकार जब इसको, जब इसमें H2 के साथ इसका reaction कराता है, तो डाइब प्राप्त होता है, बस सिंपल सा है, उसी परकार एक है woods method, woods method यह भी method simple है, this method has been used to prepare, यह जो है केबल हमको tetra borine बनाने के लिए यह use होता है, which is obtained by the action of C2H5I on sodium amalgam Na HGST, sodium amalgam, मलब sodium, यह पारा जो होता है, हाँ, उसमें हम लोग इथाइल आयोडाइड, इथाइल आयोडाइड का जब दोनों का reaction कराता है, तो हमको tetra borine प्राप्त होता है, और साथ इसाथ यह sodium iodide भी प्राप्त होता है, यह simple सा boots match है है, उसे परकार from the di borine, di borine मलब B2S6 के द्वारा भी हम प्राप्त कर सकते हैं, higher borine such as B4, higher borine जैसे कि B4 H trend, B5, H9, B5, H11, and B4, H14 are obtained by the hitting B2S6 at a different temperature, S zone below, जैसे कि B2S5 di borine जो होता है, इसको different temperature में, अगर हम लोग heat करेंगे, तो हमको different di borine प्राप्त होता है, higher borine प्राप्त होता है, तो देखे, B2S5 को 100 degree में करते है, तो B4S14 प्राप्त होता है, B2S6 को जो है 115 degree centigrade में, अगर हम 200 degree, या 200 degree centigrade में गर्म करते हैं, तो B5, H9 प्राप्त होता है, यह simple सा है, डाप्त होता है, बाद हीटिंग अप लोवर बोरें, जो होता है, उसको heat करते है, अलग-अलग temperature में, तो हमको higher borine प्राप्त होता है, वही पता है, higher borine can be obtained by hitting lower borine, for example, B4H10 को 95 degree centigrade में, अगर हम लोग reaction कर प्राप्त होता है, तो B10H14 प्राप्त होता है, फिसको 200 degree centigrade में reaction कराता है, तो B5H9 प्राप्त होता है, इस प्राकार जो है, हम इलेक्रों डिस्टाथ B10H16 प्राप्त होता है, उसे प्राकर second example है, B4H10 को 60 degree centigrade में, अगर हम लोग गर्म करते हैं, तो B5H11, और यह simple सा process चलता है, तो lower boran को गर्म करके हम लोग higher boran प्राप्त कर सकते हैं, यह भी इसका एक preparation का matter है, तो अब इसका properties पहलते हैं, general properties और borans, borans का general property क्या होता है, simple सा है, अगर आप आपने पूरा concept समझा है, तो इसको आसानी से लिख सकते हैं, physical state, borans are the volatile, gases, liquid and solid, टीनो पर करके, एक तो है, gas, liquid and solid, टीनो फॉर्म में हो सकते हैं, stability हमने इसका types पर है, BNHN4 type जो होता है, quite more stable होते हैं, and BNHN plus 6 जो होता है, unstable होते हैं, और electron deficient compound है, हमको पता है, कि all the borans are the electron deficient compound, electron की कमी होते हैं, उनके पास, और decomposition, मतलब यह जो है, अब घटित हो जाते हैं, अगर उनको ज्यादा गरम करेंग सिक के द्वारा जो है, यह hydrolyze हो जाते हैं, ठीक हैं, यह simple सा था, आपका, यह है higher boran, higher boran जो है, important topic है, inorganic chemistry का, MSC first semester में, तो बस यह है, आपको higher boran, अगर आएगा तो इसका theory लिखना पांच नमबर में आ सकते हैं, तो आप इसका जरल, यह definition दे सकते हैं, इसका types बता सकते ह है, पांच नमबर के question आएगा, तो अब इसका preparation जो है, आप यह चारो method जो है, पहुत अच्छे से learn कर सकते हैं, क्योंकि यह एक number के question में भी आ सकता है, दो number में भी कोई एक method पूछ सकता है, अगर पांच नमबर में आता है, तो आपको सब के लिखना पड़ेगा, और इसका support कीजिए, like, share and subscribe to my channel and thank you so much for watching, और इसी प्रेकार के और वीडियो देखने के लिए, please हमारे साथ बने रहिए, thank you so much for watching.